नमस्कार, Drishti IAS YouTube channel पर आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है निखिल और आज की इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे टाइम स्पीड डिस्टेंस के कुछ और नए क्वेश्चंस पर, कुछ लेवल को बढ़ाएंगे और समझेंगे किस तरह के क्वेश्चंस आपके आपको सॉल्व करने हैं, किस तरह के क्वेश्चंस की आपको तैयारी करनी है। तो चलिए शुरुआत करते हैं पहले प्रश्न से, देखते हैं क्या प्रश्न है। एक चोर 40 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से 8 बजे मोटरसाइकिल से भागना शुरू करता है। पुलिस 60 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से अपराह्न 1 बजे उसका पीछा करना शुरू करती है। कितने समय बाद पुलिस चोर को पकड़ लेगी? आपको बताना है कि कितने समय बाद पुलिस चोर को पकड़ लेगी। अब देखो क्वेश्चन सिंपल सा क्वेश्चन है, बहुत ज्यादा कुछ है नहीं, सिर्फ समझना है क्वेश्चन को। ये कोशिश नहीं करनी कि एकदम से आप सॉल्व कर लेंगे, धीरे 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 स्टेप बाय चलिएगा, क्वेश्चन भी सॉल्व होंगे, सारे सॉल्व होंगे, कॉन्सेप्ट क्लियर करिएगा। एक चोर 40 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से सुबह 8 बजे निकला। यहां पर चोर था और यहां पर जब टाइम था 8 बजे, 8 AM का टाइम था, यहां से चोर चला। सुबह 8 बजे मोटरसाइकिल से भागना शुरू किया चोर ने 8 बजे। पुलिस 60 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से दो दोपहर 1 बजे उसका पीछा करना शुरू कर रही है। अब जो पुलिस है उसने इसका पीछा करना शुरू कब किया? 1 बजे 1 PM पर किया। कितने की स्पीड से शुरू किया पुलिस ने? 60 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से। और चोर की स्पीड कितनी थी? 40 किलोमीटर प्रति घंटा। इतनी स्पीड थी ना, 40 किलोमीटर प्रति घंटा। चोर 1 बजे तक, जब तक 1 बज रहे हैं, 8 बजे से, से 1 बजे तक, ऐसा तो है नहीं कि चोर बैठा होगा, ये तो कह रखा है कि चोर ने भागना शुरू कर दिया मोटरसाइकिल पर, तो 8 बजे से 1 बजे तक तो चोर भागा ही होगा ना। अब पुलिस 1 बजे यहां चली है, पर 1 बजे चोर कहां पहुंच गया? कहीं यहां पर पहुंच गया होगा। चोर कहां पहुंच गया होगा? बीच में कहीं पहुंच गया होगा। यहां पर 1 बजे, 1 बजे यहां पर चोर पहुंचा है। अब 8 बजे से 1 बजे तक यानी कितने घंटे हुए? 8 से 12 बजे तक 4 घंटे और 1 घंटा और यानी कि 5 घंटे। 5 घंटे में चोर यहां से यहां पे पहुंच गया। अब 5 घंटे में कितनी दूरी चली गई चोर द्वारा? सबसे पहले तो ये निकाल लो, 5 घंटे में चोर कितनी आगे पहुंच गया। पकड़ना है तो जब आगे होगा जब तो पकड़ेंगे ना, जब आगे होगा तो पीछे से पुलिस भाग के आएगी, पकड़ेगी। अब ये पता कैसे चलेगी कितनी दूरी है? अब कितनी दूर गया वो 5 घंटे में? स्पीड क्या है चोर की? 40, यानी कि 200 किलो, 200 कितना गया? 200 किलोमीटर कौन चला गया? चोर। मतलब यहां से लेके यहां तक की जो डिस्टेंस है ये 200 किलोमीटर है। इतनी बात पता चली कि पुलिस को चोर को जो पकड़ना है वो 200 किलोमीटर आगे है, लेकिन पकड़ेगी क्यों? क्योंकि इसकी स्पीड कम है और पुलिस की ज्यादा है। आगे जा रहा है एक बाइक पे चोर, उसकी स्पीड है 40, वो 40 की रफ्तार से जा रहा है। पीछे पुलिस आई, तेजी से आई, 60 की स्पीड है, वो 60 की स्पीड से उसे पकड़ना शुरू किया, तो उसे पकड़ लेगी, किसी इस पॉइंट पे जाके उसे पकड़ लेगी, ठीक है, पकड़ेगी। पर यही तो निकालना है आपको, कितने समय के बाद पुलिस चोर को पकड़ लेगी। मतलब एक बजे से पहले तो पकड़ने का मतलब नहीं, एक बजे तो पुलिस ने भागना शुरू किया है, अब कितना टाइम और लगेगा, कितने घंटे और लगेंगे पुलिस को चोर को पकड़ने के लिए। अब देखो कितना टाइम लगेगा, 200 किलोमीटर की डिस्टेंस कवर हो जाए तो पकड़ लेगी ना, जो पुलिस है अगर 200 किलोमीटर की डिस्टेंस कवर कर ले तो पकड़ लेगी। अब एक बात देखो, ये अगर स्पीड इसकी 40 थी और यहां पर पीछे कितना था, ये भी 40 की स्पीड से अगर कोई भाग रहा था, तो ये दोनों हमेशा पैरेलल ही चलते रहते हैं। दोनों की अगर स्पीड समान है तो दोनों बराबर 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 हमेशा चलते रहेंगे, अगर दोनों की स्पीड बराबर है बराबर है। लेकिन इससे आगे कोई कैसे निकलेगा, जब पीछे वाले की स्पीड ज्यादा हो, वो उसी जितना अंतर है ना स्पीड का, उसी से उसे कवर करेगा या उसे से उसे पकड़ेगा। अब पुलिस की स्पीड कितनी अधिक है इससे, ये देखो पुलिस की स्पीड, चोर की स्पीड कितनी थी 40, पुलिस की थी 60, तो अंतर कितने का है 60 माइनस 40 यानी कि 20 किलोमीटर प्रति घंटे का अंतर है। 40 तो न्यूट्रल हो गई, 40 तो चोर की थी, 40 पुलिस की भी न्यूट्रल। पकड़ेगा किस गति से, 20 की गति से पकड़ेगा। क्यों? यही तो अंतर है, सेम डायरेक्शन में स्पीड कम हो जाती है। अगर 20 की रफ्तार से उसे डिस्टेंस कितनी ट्रेवल करनी है, 200 किलोमीटर, बाकी तो पैरेलल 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 चलता जाएगा। अगर स्पीड समान होती तो यही 200 किलोमीटर का अंतर हमेशा रहता रहता, लेकिन ये 200 किलोमीटर कवर क्यों होगा, उस 20 किलोमीटर की वजह से। तो 200 किलोमीटर कवर कितनी स्पीड से करना है, ये तो दूरी आ गई, दूरी बटे चाल बटे 20, 20 से डिवाइड करेंगे तो कितना आ जाएगा, 10 घंटे। आपका आंसर हो गया, आंसर क्या है, ऑप्शन ए। मतलब 200 जो किलोमीटर की दूरी बनाई थी चोर ने, वो कितनी देर में कवर हो जाएगी, 10 घंटे में कवर हो जाएगी। क्यों? क्योंकि 200 किलोमीटर की डिस्टेंस थी और किस स्पीड से कवर होना था, जो अंतर है उनकी गतियों में, यानी 20 किलोमीटर प्रति घंटे का, और आपका आंसर हो जाएगा 10 घंटे में पुलिस चोर को पकड़ लेगी। किसके बाद में, एक बजे के बाद में, एक बजे, क्योंकि पुलिस ने चलना कितने बजे शुरू किया, एक बजे। अगले प्रश्न पर चलते हैं, देखते हैं। दो व्यक्ति जो एक दूसरे से 108 किलोमीटर दूर है, एक दूसरे की ओर क्रमशः 11 किलोमीटर प्रति घंटा और 7 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से चलना शुरू करते हैं। कितने समय बाद वे पहली बार एक दूसरे से 18 किलोमीटर की दूरी पर होंगे? कितने समय बाद होंगे? एक 11 की स्पीड से चल रहा है, एक 7 की स्पीड से। ये डिस्टेंस है।
ये ए पॉइंट है, ये बी पॉइंट है, इन दोनों के जो बीच की डिस्टेंस है वो कितनी है, 108 किलोमीटर है। अब क्या कह रहे हैं जी, एक व्यक्ति एक दूसरे की ओर 11 किलोमीटर, यहां से एक व्यक्ति गया, उसकी स्पीड कितनी है, 11 किलोमीटर प्रति घंटा, और इधर से जो व्यक्ति आ रहा है उसकी स्पीड कितनी है, 7 किलोमीटर प्रति घंटा। अब ये जब आपस में मिलेंगे, मिलने से पहले मतलब इन दोनों की स्पीड, इनके बीच में कितना का अंतर रह जाए, सिर्फ 18 किलोमीटर का अंतर रह जाए, तो आपको बताना है कि जब पहली बार एक दूसरे से 18 किलोमीटर के अंतर पे होंगे तो ऐसा कितने समय के बाद होगा उन दोनों के चलने के, उन दोनों के चलने के। ए ने यहां से चलना शुरू किया, बी ने यहां से चलना शुरू किया, तो कितने घंटे बाद ऐसी स्थिति आएगी कि इन दोनों के बीच में केवल 18 किलोमीटर बचे। अभी डिस्टेंस कितनी है, 108, 18 किलोमीटर तो बीच में बचाना भी है, तो बचा कितना, 108 में से माइनस कर दो 18 को, यानी कि 90 किलोमीटर ही चलना है। अगर 90 किलोमीटर की डिस्टेंस कवर कर लें दोनों, दोनों मिला के अगर 90 किलोमीटर की डिस्टेंस कवर कर लेते हैं तो बीच की दूरी केवल 18 किलोमीटर बचेगी। अब 90 किलोमीटर कवर करना है, दोनों आ रहे हैं किसमें, अपोजिट डायरेक्शन में, और अपोजिट डायरेक्शन में स्पीड क्या हो जाती है, जुड़ जाती है। इसकी स्पीड प्लस इसकी स्पीड, दोनों की स्पीड जोड़ दो, इसकी कितनी है 11 और इसकी कितनी है 7, तो टोटल स्पीड कितनी हो गई, जो चाल है वो कितनी हो जाएगी, 18 किलोमीटर प्रति घंटा। सापेक्षिक चाल हो जाएगी इनकी 18 किलोमीटर प्रति घंटा, क्योंकि अपोजिट डायरेक्शन में आ रहे हैं। डिस्टेंस भी आपको पता है निकालना क्या है, समय। तो समय बराबर क्या होता है, टाइम बराबर क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन स्पीड, यही तो होता है। तो टाइम बराबर डिस्टेंस कितनी है, 90 किलोमीटर कवर करनी है मात्र, 18 तो बीच में बचा नहीं है ना, बटे स्पीड कितनी है, सापेक्षिक स्पीड 18, तो 18 पंजे 90, यानी कि 5 घंटे का समय लगेगा। घंटे का क्यों लगेगा, क्योंकि सारी चीजें किलोमीटर प्रति घंटा या फिर घंटे में दी हुई है, इसलिए 5 घंटे का समय लगेगा। आपका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी सही आंसर है। अगले प्रश्न पर चलते हैं। एक व्यक्ति शांत जल में 10 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से नाव चला सकता है। यदि उसे 24 किलोमीटर दूर स्थित किसी, किसी स्थान पर जाने तथा वापस आने में कुल 5 घंटे लगते हैं, तो जल प्रवाह की गति ज्ञात कीजिए कि जल जो प्रवाह है वो किस गति से हो रहा है। अब ये है बोट एंड स्ट्रीम पर बेस्ड सवाल। बोट एंड स्ट्रीम क्या होता है, थोड़ा सा समझ लेते हैं बोट और स्ट्रीम के बारे में। मान लीजिए ये, ये एक नदी या फिर कोई नहर या फिर कुछ भी है जो कि इस दिशा में फ्लो हो रही है, इसे कहते हैं गति, जो धारा की गति है, धारा की गति की दिशा में। अगर कोई यहां से इधर जा रहा है तो उसकी दिशा में जा रहा है, अगर अपोजिट डायरेक्शन में इधर आएगा तो धारा की गति की विपरीत दिशा में जाएगा। इंग्लिश में कहें तो जो धारा की गति की दिशा है उसे बोलते हैं डाउन स्ट्रीम, और जो ऊपर की तरफ आ रहे हैं मतलब विपरीत दिशा में आ रहे हैं तो उसे बोलते हैं अप स्ट्रीम। तो जब डाउन स्ट्रीम रहता है, धारा की गति की दिशा में कोई तैरता है, तो आपने देखा होगा, आप अगर स्विमिंग की है कभी या ऑब्जर्व किया है कभी कि, या फिर नाव चलाई है बारिश में, पानी में नाव चलाई है, तो क्या देखते हैं, जहां जिधर पानी बहता है तो उधर क्या है, नाव बहती चली जाती है। क्यों होता है? अब नाव तो क्या थी, निर्जीव थी, उसमें खुद की गति तो कुछ थी नहीं, लेकिन गई कैसे वो धारा उधर उस साइड बही, बही कैसे जिधर पानी चल रहा था? क्योंकि जो पानी था उसकी तो खुद गति थी ना, उसकी तो कुछ गति थी, तो वो उसमें ऐड हो गई, उसी स्पीड से नाव भी चलेगी आपकी। या फिर कोई व्यक्ति जब धारा की दिशा में तैरता है तो तेजी से तैरता है, और धारा की विपरीत दिशा में जब तैरता है तो बहुत मेहनत करनी पड़ती है और बहुत धीरे तैरता है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि जब धारा की दिशा में तैर रहा होता है तो उसकी स्पीड तो जितनी है, है वो तो सामान्य वाटर में भी अगर नॉर्मल वाटर है, स्टिल वाटर है, उसमें तैरेगा, उसकी तो कुछ गति होगी, तैरने की गति इंसान की, और जो पानी की गति है वो दोनों मिल जाती हैं। मान लीजिए अगर आदमी की, व्यक्ति की, मैन की जो स्पीड है वो x kilometre प्रति घंटा है तैरने की गति, और जो पानी है, वाटर है, उसका फ्लो y kilometre प्रति घंटा है, y kilometre प्रति घंटा है। तो डाउन स्ट्रीम मतलब धारा की दिशा में, धारा की दिशा में क्या स्थिति होगी? तो धारा की दिशा में उसकी जो चाल होगी वो होगी x plus Y kilometre प्रति घंटा, मतलब उस व्यक्ति की चाल प्लस धारा की चाल। और अपोजिट डायरेक्शन में यानी कि धारा की विपरीत दिशा में, विपरीत दिशा में क्या स्थिति होगी? X minus Y kilometre प्रति घंटा, मतलब आदमी की चाल में से, उस मनुष्य की चाल में से जो पानी की चाल है वो माइनस कर देंगे। ये ध्यान रखने वाली बात है और सीधा सी बात है, समझने वाली बात है। एक ही डायरेक्शन में जाएंगे दोनों चीजें तो तेज हो जाएंगी, अपोजिट डायरेक्शन में आ जाएगी तो स्पीड कम हो जाएगी। ट्रेन से जस्ट उल्टा, जैसे ट्रेन में पढ़ा था ना हमने कि ट्रेन में सेम डायरेक्शन में जा रहे थे तो स्पीड कम हो रही थी, अपोजिट डायरेक्शन में आ रहे थे तो स्पीड बढ़ रही थी, लेकिन यहाँ पे उल्टा है, सेम डायरेक्शन में जाएंगे फ्लो के डायरेक्शन में तो स्पीड क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी आपकी, और जो अपोजिट डायरेक्शन में आएंगे तो स्पीड कम हो जाएगी। कंफ्यूज मत हो जाना, सिर्फ समझ के करना क्वेश्चन। अब देखते हैं क्या कहा गया है। एक व्यक्ति शांत जल में 10 किलोमीटर की गति से जाता है, तैर सकता है और 24 किलोमीटर दूर स्थित किसी स्थान पर जाने तथा वापस आने में 5 घंटे का समय लगता है। जो चाल है वो कितनी दे रखी है, किसकी, व्यक्ति की चाल, चाल दे रखी है व्यक्ति की 10 किलोमीटर प्रति घंटा। अब क्या कहा गया है, 24 किलोमीटर दूर स्थित किसी स्थान से, मान लीजिए ये जो डिस्टेंस है वो 24 किलोमीटर की थी, ए और बी की डिस्टेंस, यहाँ तक जाए और वापस आए, टाइम कितना लग रहा है, पाँच घंटे, पाँच घंटे लग रहे हैं। अगर आप देखो इसको तो क्यों, ऐसा क्यों हो रहा है, क्योंकि यहां से जब एक तरफ ये नदी जो है एक तरफ बह रही होगी, पहले तो तेजी से गया होगा बहने वाली साइड में क्योंकि स्पीड बढ़ गई होगी धारा की चाल मिलके, और जब अपोजिट डायरेक्शन में आया होगा तो स्पीड कम हो गई होगी। तो ये आपको निकालना है कि जल प्रवाह की ये जो जल है इसकी गति कितनी है। मान लीजिए ना कि इसकी जो गति है वो x kilometre प्रति घंटा है, मान लो जो निकालना है वही मान लिया हमने, तो 10 किलोमीटर तो किसकी चाल है, आदमी की, तो धारा की चाल कितनी है या फिर जल प्रवाह की चाल कितनी है, धारा की चाल मान लिया आपने x kilometre प्रति घंटा है। तब उस स्थिति में जो डाउन स्ट्रीम है यानी कि धारा की दिशा में, धारा की दिशा में चाल कितनी हो जाएगी, दिशा में चाल हो जाएगी 10 प्लस एक्स, और धारा की विपरीत दिशा में कितनी हो जाएगी चाल, धारा की विपरीत दिशा में हो जाएगी 10 माइनस एक्स किलोमीटर प्रति घंटा। इतना तो समझ में आया, धारा की दिशा में 10 प्लस एक्स, अपोजिट दिशा में 10 माइनस एक्स किलोमीटर प्रति घंटा। आपको निकालना क्या है, आपको निकालना है कि धारा की चाल यानी एक्स की वैल्यू निकालनी है। कैसे निकालें, अरे फॉर्मूला लगा दो ना, चाल बराबर दूरी बटे समय। समय तो दिया हुआ है पांच घंटे, कुल पांच घंटे लगते हैं। दूरी भी दी दी गई है 24 किलोमीटर प्रति घंटा, कर दो। यहां से यहां तक जाने में इसे कितना टाइम लगा, ए से लेके बी तक जाने में इसे कितना टाइम लगा, चाल बटे सॉरी दूरी बटे चाल, धारा की दिशा में चाल 10 प्लस एक्स, इतना समय प्लस बी से वापस आया होगा ए पर, जब बी से वापस आया ए पर तो कितना समय लगा, 24 बटे दस माइनस एक्स, क्योंकि चाल क्या अब क्या हो गई होगी ये, और दोनों को मिला के समय कितना लगा, पांच का, पांच घंटे का समय लगा। सॉल्व करेंगे आंसर आ जाएगा। सॉल्व करो, सॉल्व करने के लिए एक तरीका तो यही है कि आप इस इसे सॉल्व करें पूरे को। कैसे सॉल्व करेंगे, इसकी इससे गुणा, इसकी इससे गुणा, और जो बचेगा इसे यहाँ पर गुणा करेंगे, आंसर आ जाएगा। एक तरीका यह है, ऑप्शन में से पुट कर दो एक्स की वैल्यू, एक्स की वैल्यू ऑप्शन में भी इससे भी तो पुट कर सकते हैं। चलिए पहले ऐसे सॉल्व करते हैं, फिर ऑप्शन से पुट करेंगे यहाँ के बाद में। तो इसको मैंने मार्क कर दिया, यहाँ पर 24 अपॉन दस प्लस एक्स, चौबीस अपॉन इंटू दस माइनस एक्स, तो 24 की इससे गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा, 240 दस कितने, 24 गुणा दस दो सौ चालीस माइनस के ट्वेंटी फोर एक्स प्लस चौबीस गुणा दस दो सौ चालीस, यहां पर कितना हो जाएगा प्लस के ट्वेंटी फोर एक्स बराबर इन दोनों की गुणा a plus B A minus B कितना होता है, A square minus B square, या फिर कह सकते हैं पांच गुणा दस का स्क्वायर माइनस के एक्स का स्क्वायर, ठीक है। सॉल्व करो, चौबीस एक्स से चौबीस एक्स कट गया, सॉल्व करेंगे इसके बाद में कितना आ जाएगा, इसको सॉल्व करेंगे तो 240 प्लस 240 कितना हो गया, 480 बराबर दस ढाई सौ गुणा पांच, पांच सौ माइनस के फाइव एक्स स्क्वायर, इतनी वैल्यू आ गई। माइनस का ये इधर आ गया, ये इधर पहुंच गया, तो कितना हो जाएगा फाइव एक्स बराबर फाइव एक्स स्क्वायर बराबर कितना हो जाएगा 500 माइनस चार सौ अस्सी और एक्स स्क्वायर बराबर आ गया आपका बीस बटे पांच यानी कि चार, तो एक्स की वैल्यू आ जाएगी दो। दो एक्स की वैल्यू आई तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी, दो किलोमीटर प्रति घंटा। ये तो एक तरीका है, या फिर इतना करने के बाद में आप क्या करते, यहां पर x की वैल्यू रख के देख लेते ना। जैसे आपने अगर x की वैल्यू दो रखी होती, सपोज करिएगा आपने दो दो वैल्यू रखी है, तब क्या रहा होता, चौबीस बटे दस प्लस दो बारह प्लस चौबीस बटे दस माइनस दो कितना हो गया आठ, यानी आठ या चौबीस, बारह दूनी चौबीस, दो और प्लस तीन कितना हो गया पांच। ये तो सेटिस्फाई कर रहा है, अगर सेटिस्फाई कर रहा है तो आंसर यही है, आपका आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन बी। इसके अलावा भी बहुत सारे तरीके हैं सॉल्व करने के, ऐसा नहीं है यही तरीके हैं, और भी बहुत तरीके हैं। आप देख के भी, सिर्फ देख के आंसर बता सकते हो कि हाँ जी इसका आंसर ये हो, उसके लिए प्रैक्टिस की जरूरत पड़ेगी। बेटर ये है अंडरस्टैंडिंग बेटर करो, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। राजू नदी की दिशा में 30 किलोमीटर नौका चलाने में 4 घंटे तथा वापस आने में 8 घंटे लेता है, तो शांत जल में नाव की गति तथा धारा की गति का अनुपात ज्ञात कीजिए। अब 30 किलोमीटर की डिस्टेंस ट्रेवल करी है राजू ने, 4 घंटे जाने में लगे और 8 घंटे वापस आने में। यहां से जब यहां तक गया वो तो 4 घंटे का समय लगा, जब वापस आया तब कितना लगा 8 घंटे। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि इधर जो होगा वो डाउन स्ट्रीम होगी धारा, इसी, इसी दिशा में बह रही होगी धारा, इसलिए टाइम कम लगा क्योंकि स्पीड ज्यादा हो गई। और जो अपोजिट डायरेक्शन है जब 8 घंटे लगे तो वो क्या होगा, धारा की विपरीत दिशा होगी, इसलिए टाइम ज्यादा लगा है। आपको बताना क्या है कि गति तथा धारा की गति का अनुपात, नाव की गति और धारा की गति का अनुपात क्या है कि नाव स्टिल वाटर में कितना चलती है और जो धारा की अपोजिट डायरेक्शन है उसमें कितना चलती है। अब क्वेश्चन कैसे भी सॉल्व कर लो। अब मान लो ना दोनों की गति कितनी है, जो नाव की गति है मान लीजिए वो x है और जो धारा की गति है वो कितनी है y है। तब सेम डायरेक्शन में x प्लस वाई हो जाएगा, सेम डायरेक्शन में मतलब एक ही डायरेक्शन में, अपोजिट डायरेक्शन में कितनी हो जाएगी x माइनस वाई स्पीड हो जाएगी, इतनी हो जाएगी। अब आपके पास में स्पीड है, आपके पास में टाइम है, आपके पास में डिस्टेंस है, निकाल दीजिए x और y की वैल्यू। कैसे निकालेंगे? अगर हमें क्या निकालना है, x प्लस वाई निकालना है, ये क्या है आपकी चाल, चाल बराबर क्या होता है, दूरी बटे समय, दूरी कितनी है तीस और समय कितना लग रहा है चार, तो x प्लस वाई की वैल्यू कितनी आ गई आपकी पंद्रह बटे दो, x प्लस वाई की वैल्यू आ गई। इसे इक्वेशन एक मान लेते हैं, ठीक है। अगर आपको x माइनस वाई निकालना है तब कैसे निकालेंगे, ये भी तो चाल ही है, ये अपोजिट डायरेक्शन में चाल है, कैसे निकालेंगे, चाल बराबर दूरी, दूरी तो अभी भी तीस है तो बराबर तीस बटे समय कितना लगा लेकिन अब आठ, तो ये कितना हो गया आपका पंद्रह बटे यहां पर कितना हो जाएगा चार, इक्वेशन दो। अब x प्लस वाई की वैल्यू पता है आपको और x माइनस वाई की वैल्यू भी पता है, इससे x और y की वैल्यू निकालनी है, कैसे निकालेंगे, x plus y x minus y, ये कितना है पंद्रह बटे दो और ये कितना है पंद्रह बटे चार, तो पंद्रह बटे दो और ये कितना है पंद्रह बटे चार, इनको जोड़ दो, जोड़ दो तो x से x कटेगा, प्लस प्लस हो जाएगा, तो यहां पर कितना हो जाएगा टू एक्स बराबर पंद्रह बटे दो प्लस पंद्रह बटे चार, ये टू एक्स की वैल्यू आ गई। सॉल्व करेंगे इसको तो टू एक्स बराबर कितना हो जाएगा चार हो गया, यानी तीस प्लस पंद्रह बटे चार, और x बराबर हो जाएगा आपका पैंतालीस बटे कितना हो जाएगा दो चौक आठ। ये x की वैल्यू आ गई आपकी, किसकी वैल्यू आई है x की। X की वैल्यू इनमें से किसी में भी रख दो, x की वैल्यू इसमें से किसी भी, भी रख दो तो y की वैल्यू आ जाएगी, y की वैल्यू निकाल लेंगे। Y की वैल्यू निकाली कैसे आएगी, अगर मैं इसी इक्वेशन में प्लस की बजाय माइनस कर दूं, जो मेरी इक्वेशन ये बन रही थी x प्लस वाई बराबर पंद्रह बटे दो और x माइनस वाई बराबर कितना है पंद्रह बटे चार, अगर मैं इसे जोड़ने की बजाय माइनस कर दूं, यहां पर प्लस हो जाएगा, यहां पर माइनस हो जाएगा, तो अब ये वाला कट जाएगी वैल्यू कितना आ जाएगा टू वाई बराबर पंद्रह बटे दो माइनस पंद्रह बटे चार, यानी कि टू वाई बराबर कितना हो जाएगा, यहां पर हो जाएगा तीस माइनस पंद्रह बटे चार और y बराबर आपका हो जाएगा ऊपर बचा पंद्रह, पंद्रह बटे आठ, इतना हो गया। और यहां पर कितना है x पैंतालीस बटे आठ, यही तो निकालना था x और y की वैल्यू का अनुपात, इसकी गति और इसकी गति का अनुपात ही तो निकालना था आपको, तो x अनुपात y कितना हो जाएगा पैंतालीस बटे आठ अनुपात पंद्रह बटे आठ, इससे ये कटा, पंद्रह से काटेंगे तो तीन यहाँ पर आ जाएगा, एक यहाँ, यानी आंसर कितना हो जाएगा आपको, कितना मिलेगा तीन अनुपात एक। ऑप्शन क्या हो जाएगा बी सही आंसर है, ये आपका सही आंसर हो गया। ये सॉल्व करने का तरीका है, और भी बहुत सारे तरीके हैं कैसे और कैसे सॉल्व कर सकते हैं इसको।
जितना आपको ये इतना तो आइडिया था ना कि जो डिस्टेंस है वो चार घंटे में कवर कर रहा है, आठ घंटे में कवर कर रहा है, तीस किलोमीटर की डिस्टेंस है। जब तीस किलोमीटर चार घंटे में जाएगा तो इस जो उसकी चाल है वो कितनी हो जाएगी, तीस बटे चार। जब उधर से आएगा तो स्पीड कितनी हो जाएगी, तीस बटे आठ हो जाएगी। तो ये दोनों क्या आए आपके, ये दोनों के दोनों क्या आए, इधर से चाल और इधर से चाल, एक किलोमीटर में प्रति घंटे की चाल आ गई। ये कितनी आई, साढ़े सात, और ये कितनी आ जाएगी आपकी, साढ़े सात से भी आधा हो जाएगा, यानी कि आठ या चौबीस, थ्री पॉइंट सेवन फाइव। अब इन दोनों से आप क्या निकाल सकते हैं, फिर से यही है, पूरा करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ ऑप्शन से पुट करके देख लो, आपका आंसर आ जाएगा। बहुत सारे तरीके हैं सोल्व करने के, आप प्रैक्टिस करते रहिएगा, आ जाएगा। अगले प्रश्न पर चलते हैं, देखते हैं क्या है प्रश्न। 100 मीटर लंबी एक ट्रेन बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से समान दिशा में चलकर तिरसठ किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से जा रही 200 मीटर लंबी ट्रेन को कितने समय में पार करेगी। अब एक ट्रेन को दूसरी ट्रेन को पार करना है। आपने पहले इससे पहले वीडियो में समझा है, जब ट्रेन ट्रेन को पार कर रही हो, ट्रेन किसी पुल को पार कर रही हो, किसी स्टेशन से गुजर रही हो या किसी सुरंग से जा रही हो, तो कितनी दूरी तय करनी पड़ती है, ट्रेन की चाल प्लस ट्रेन की चाल, या फिर ट्रेन की चाल प्लस पुल की चाल, ट्रेन की चाल प्लस सुरंग की चाल, मतलब वो दोनों दूरी को ऐड करना पड़ता है। एक ट्रेन कितनी लंबी है, 100 मीटर लंबी है, दो चाल कितनी है, बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा, समान दिशा में चलकर, मतलब एक ट्रेन ये रही 100 मीटर लंबी और एक ट्रेन ये भी है, यहां पर ये ट्रेन है एक, कितनी डिस्टेंस है इसकी, तिहत्तर तिरसठ किलोमीटर प्रति घंटा चाल है और इसकी डिस्टेंस है 200 मीटर, 200 मीटर इसकी लेंथ है, डिस्टेंस नहीं है लेंथ है। तिरसठ किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से जा रही है तो लंबी ट्रेन को कितने समय में पार करेगी, जब छोटी लंबी के पार करे चाहे लंबी छोटी को, डिस्टेंस तो उतनी ही ट्रेवल करनी है, 100 प्लस 200, तो टोटल जो डिस्टेंस ट्रेवल करनी है वो कितनी करनी है, डिस्टेंस बराबर 100 प्लस 200 यानी कि 300 मीटर, इतनी डिस्टेंस ट्रेवल करनी है। अब दोनों की दोनों एक ही डायरेक्शन में जा रही हैं, ये भी इधर जा रही है, ये भी इधर जा रही है, मतलब सेम डायरेक्शन में जा रही हैं। जब सेम डायरेक्शन में ट्रेन जा रही ट्रेन जा रही होती है तो स्पीड क्या हो जाती है, कम, सापेक्षिक चाल कम हो जाती है। कम कितनी होती है, जितना उनका अंतर है। चाल का अंतर कितना है, यहाँ पर बासठ है, यहाँ पर यहाँ पर बहत्तर है और यहाँ पर तिरसठ है। तो चाल कितनी हो जाएगी, सापेक्षिक चाल बराबर बहत्तर माइनस तिरसठ यानी कि नौ किलोमीटर प्रति घंटा। अब देखो ये किलोमीटर प्रति घंटे में है और ये मीटर में है और आंसर आपसे सेकंड में पूछा है, तो इस किलोमीटर प्रति घंटे को किसमें कन्वर्ट करेंगे, मीटर प्रति सेकंड में। जब किलोमीटर प्रति घंटे को कन्वर्ट करते हैं मीटर प्रति सेकंड में तो कैसे करते हैं, मल्टीप्लाई बाई पांच बटे अट्ठारह, यानी कितना हो गया आपका पांच बटे दो मीटर प्रति सेकंड, ये आपकी चाल आ गई।
इस चाल से कवर करनी है कितनी दूरी? 300 मीटर की दूरी कवर करनी है इस चाल से। किस चाल से? पांच बटे दो। आपको निकालना क्या है? समय। समय बराबर क्या होता है? दूरी बटे चाल। दूरी कितनी है? 300। चाल कितनी है? पांच बटे दो, यानी ये वैल्यू कितनी हो जाएगी? 300 गुणा दो बटे पांच, पांच से डिवाइड करो 60 और 60 दूनी 120। 120 क्या आएगा? सेकंड आएगा, क्योंकि मीटर प्रति सेकंड में जो भी है वैल्यू है। 120 सेकंड कहां पर है? ऑप्शन सी में, यानी ऑप्शन सी आपका सही आंसर है। इस तरह से आपको क्वेश्चन को सॉल्व करना है। बाकी के क्वेश्चंस करते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद।